असल में भी आने वाले हैं महागठबंधन में, बात हो गई है, ये सब छोड़िए, ये सब बात हो गई। देश को लूट लिया मिल के हुस्न वालों ने, उजला उजला बाल और उजला उजला दाढ़ी वालों ने। असल में उनसे भी हम लोग की बात हो गई है, वो भी आने वाले हैं, इसलिए बयान थोड़ा पार्टी है, थोड़ा देते रहते हैं, उसमें कोई बात नहीं।
नमस्कार, मेरा नाम प्रेम है और आप लाइव स्ट्रीट देख रहे हैं। एक और जहां विपक्ष के तमाम नेता एकजुट हो रहे हैं, विपक्षी दल का भी नाम रखा है इंडिया, पर दूसरी ओर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी मन बना लिए हैं, आएंगे तीसरी बार तो मोदी ही। पर बात करने के लिए हमारे साथ RJD के कद्दावर नेता हैं, RJD से विधायक हैं Bhai Virendra. आप लोग इंडिया बनाए पर मोदी जी बोल रहे हैं तीसरी बार भी आएंगे वही।
असल में घबराहट में ये लोग बोल रहे हैं, पूरा घबराए हुए हैं लोग और तरह तरह का बयान दे रहे हैं। इसके पहले इस तरह का बयान सुना था आपने? ये हर के हर नेता घबराहट में है। इंडिया बनने से ही एनडीए के लोग घबराहट में हैं। और ये जाने वाला आदमी जब आ, वो दिया होता है ना, देहात में दिया, दिया में जब तेल खत्म होने लगता है तब भभकता है, पूरा लौ उसका देता है। उसी तरह ये एनडीए के लोग जाने वाले हैं, इस तरह का अनाप शनाप बयान दे रहे हैं कि हम नहीं जाएंगे, हम तीसरी बार रहेंगे। माल महाराज के मिर्जा खेले होली, हैं, देश में महंगाई आपने लाया, देश में बेरोजगारों को रोजगार नहीं दिया, देश के किसानों के खेतों में पानी नहीं दिया, उनके उपज का सही दाम आपने नहीं दिया, क्या किया है देश को? देश को लूट लिया मिल के हुस्न वालों ने, उजला उजला बाल और उजला उजला दाढ़ी वालों ने। क्या किया आपने? लूटने के सिवाय और क्या किया? देश में हिंदू मुसलमान का नारा देकर देश में नफरत फैलाने का काम किया है, इसके अलावा आपने कुछ नहीं किया है। इसलिए आपका जाना तय है, बीजेपी को हराना है और देश बचाना है।
पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सभी सांसदों के साथ बैठक किए हैं, बोले जो केंद्र का योजना है, जो काम किया वो बताइए, और आपने जो अपने क्षेत्र में काम किया, तीन काम आकर हमें बताइए।
कौन सा काम किया है उन लोगों ने ये बतावे। मैंने कहा कि नौ साल में अगर आप पांच भी काम बता दीजिए कि देश हित में आपने काम किया है, आपने किया है देश में केवल नफरत फैलाने का काम किया है, देश में हिंदू मुसलमान करने का काम किया है, देश में महंगाई लाने का काम किया है, देश के बेरोजगारों को रोजगार नहीं देकर बहुत बड़ा पाप किया है, देश के किसानों के सही उपज, उनके उपज का सही दाम नहीं दिया आपने, किसानों के खेतों में पानी नहीं दिया है, और तो और देश का एक लाख पच्चीस हजार करोड़ रुपया आपने अडानी को देने का काम किया है।
और क्या किया है यही तो बताने के लिए। तो जनता तो सोटा लेकर तैयार है भाई, देश की जनता सोटा लोग लेकर तैयार है। बीजेपी वाले को खोज रही है, एनडीए वाले लोग को कि आवे हमारे यहाँ, क्या किया है हम हम भी बताएंगे, वो भी बताएंगे।
आप बताने की बात कर रहे हैं, आप लोग इंडिया बनाए, पर वो लोग बता रहे हैं कि इंडिया नाम के पीछे कौन लोग हैं। नाम नया है पर वही पुराने नेता है ना जिन्होंने चारा घोटाला किया है, जिनके मंत्री जेल में हैं।
अब सवाल है कि घबराहट में तो आप जानते हैं मानसिक आरोग्यशाला हमारे देश में बहुत से हैं। हमारे यहाँ कोइलवर में है, बिहार में, रांची में भी है और देश के लखनऊ में कई जगहों में है देश के। हमको लगता है कि ये लोग मानसिक रूप से आ, ये है हो गए हैं, मानसिक रूप से असंतुलन खो दिए हैं, इसलिए मानसिक आरोग्यशाला में इन लोगों को भर्ती कराने की ज़रूरत है, नहीं तो इस देश में उपद्रव फैलाने का काम करेगा।
आप लोग कहते हैं RJD ए टू जेड की पार्टी है, पर एआईएमआईएम के प्रदेश अध्यक्ष अख्तरुल ईमान कर रहे हैं कि बीच में से एम गायब है, बिहार में मुसलमान डर डर के जी रहे हैं।
असल असल में उनसे भी हम लोग की बात हो गई है, वो भी आने वाले हैं, इसलिए बयान थोड़ा पार्टी है, थोड़ा देते रहते हैं, उसमें कोई बात नहीं है।
कहाँ आने वाले हैं?
अरे हम लोग महागठबंधन में आने वाले हैं, इसलिए इस तरह के बयान देते रहते हैं, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है।
क्या बिहार के मुसलमान डर डर कर जी रहे हैं?
कभी नहीं, देश का मुसलमान नहीं डर सकता है। ये कौन, किससे? ये सिकंडी लोगों से डरेगा, ये बीजेपी वालों से डरेगा? देश में जब तक आदरणीय लालू प्रसाद यादव, आदरणीय मुख्यमंत्री Nitish Kumar और नौजवानों के आइकॉन tejashwi yadav और महागठबंधन के नेता रहेंगे, देश का मुसलमान कभी डरने वाला नहीं है।
एक आखिरी सवाल है, ओवैसी के नेता अख्तरुल ईमान बिहार में एआईएमआईएम के प्रदेश अध्यक्ष हैं, सीधा बोले हैं कि Nitish Kumar जो भाईचारे यात्रा पर जा रहे हैं, मुसलमानों को चारा डालने का काम कर रहे हैं।
असल में भी आने वाले हैं महागठबंधन में, बात हो गई है, ये सब छोड़िए, ये सब बात हो गई है।
चलिए, RJD के विधायक Bhai Virendra थे, क्या कुछ कह रहे थे, तमाम सवालों के जवाब दिए, साफ शब्दों में कह रहे हैं बात हो गई है, आने वाले हैं महागठबंधन में। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहे लाइव सिटी के साथ। धन्यवाद।